नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Social Update World में स्वागत है। दोस्तों, पिछले साल जो आमिर खान, अक्षय कुमार जैसे सुपरस्टार्स नहीं कर पाए, वो अकेले शाहरुख खान ने कर दिखाया। बॉयकॉट बॉलीवुड की ट्रेंड से बचाकर अपनी फिल्म को सक्सेसफुल बनाना, ये कोई आसान बात नहीं है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे Pathan फिल्म इतने कंट्रोवर्सी में रहने के बाद भी सक्सेसफुल बनी। आज आपको इस वीडियो में सात ऐसे रीजंस बताऊंगा जिनके कारण Pathan फिल्म को इतनी कामयाबी मिली। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मैंने ना ही Pathan फिल्म देखी है और ना ही मैं कोई फिल्मों का एक्सपर्ट हूँ। जो भी रीजंस इस वीडियो में बताए गए हैं वो मैंने कई सारे आर्टिकल्स और फिल्म एक्सपर्ट्स के ओपिनियन को ध्यान में रखकर अच्छे से स्टडी करके इस वीडियो के माध्यम से बताने का एक छोटा सा प्रयास किया है। रीजन नंबर एक, गाने को लेकर हुआ विवाद। हमने इतने सालों में देखा है कि जिस भी फिल्म के इर्द गिर्द सबसे ज्यादा विवाद पैदा होते हैं वही फिल्म जबरदस्त कमाई करती है। अगर हम बात करें संजय लीला भंसाली की फिल्म पद्मावत की, तो इस फिल्म को भी कई सारे विवादों का सामना करना पड़ा था, मगर इसके रिलीज के बाद इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छी खासी कमाई की थी। और Pathan के मामले में भी कुछ ऐसा ही हुआ है। दीपिका पादुकोण ने बेशरम रंग गाने में कुछ ऐसे कपड़े पहने थे जो आमतौर पर ठीक नहीं थे। इतना ही कह सकता हूँ कि वो नॉर्मल कपड़ों से थोड़े ज्यादा ही छोटे थे और जिसका रंग भगवा था, और हिंदू धर्म में भगवे रंग को विशेष महत्व है, तो इसी के चलते बेशरम रंग गाने को अलग अलग स्तर से आलोचना का सामना करना पड़ा और कई धार्मिक संगठनों ने इस गाने को लेकर आपत्ति जताई। बात तो यहाँ तक आ गई कि कुछ ने तो सीधे तौर पर इस फिल्म में काम कर रहे कलाकारों को जिंदा जलाने की धमकी तक दे डाली। इसलिए जब ये फिल्म सेंसर बोर्ड के पास गई तो उन्होंने कुछ बदलावों के बाद फिल्म को रिलीज करने की इजाजत दी। कुछ भी कहो मगर नेगेटिव पब्लिसिटी के वजह से इस फिल्म को काफी फायदा हुआ। अब वो फायदा कैसे हुआ ये मैं आपको आगे बताऊंगा। नंबर दो, स्मार्ट प्रमोशन। जैसा मैंने नेगेटिव पब्लिसिटी का जिक्र किया तो नेगेटिव पब्लिसिटी के चलते Pathan फिल्म की पीआर टीम जो फिल्म को प्रमोट करने का काम कर रही थी, उन्होंने एक गाने को लेकर हुए विवाद को देखते हुए अपनी प्रमोशन स्ट्रेटेजी में कुछ बदलाव किए। Pathan फिल्म की पीआर टीम ने किसी भी टीवी चैनल को या किसी बड़े यूट्यूबर को एक भी इंटरव्यू नहीं दिया। आमतौर पर हर कोई हर फिल्म की रिलीज से पहले ऐसा करता है ताकि वो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे, मगर इस बार Pathan फिल्म की पीआर टीम ने फिल्म के दो गानों और एक ट्रेलर के बलबूते पर एक ऐसा माहौल बना दिया कि उन्हें आगे कोई प्रमोशन करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, जिसके कारण लोगों की उत्सुकता फिल्म को लेकर बनी रही। ऐसे में कई फिल्मी जगत के जानकारों का यह भी कहना है कि इसी प्रमोशन स्ट्रैटेजी की वजह से इस फिल्म को इतनी सफलता मिली है। नंबर तीन, शाहरुख खान का कमबैक। साल 2018 में शाहरुख खान फिल्म जीरो में नजर आए थे। उनकी ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ज्यादा कमाल नहीं कर पाई थी, तो चार सालों के बड़े अंतराल के बाद वो फिल्म Pathan में नजर आने वाले थे। उनके फैंस को शाहरुख खान के कमबैक का बेसब्री से इंतजार था।
और जब कोई फिल्मी सितारा चार दशक से भी ज्यादा समय तक दर्शकों के दिलों पर राज कर रहा हो तो ऐसे सुपरस्टार को भुला पाना दर्शकों के लिए नामुमकिन सा होता है। तो ऐसे में कई लोगों ने अपने फेवरेट हीरो की कमबैक वाली फिल्म को सपोर्ट करने की ठानी। और तो और 2019 से ही इस बात को लेकर काफी चर्चा चल रही थी कि शाहरुख खान अपनी वापसी के लिए किस फिल्म को चुनेंगे। आखिरकार जब से फिल्म पठान के बारे में फैंस को पता चला तो उनके प्रशंसकों ने अपने प्यारे स्टार की वापसी को एक बड़े त्योहार की तरह मनाने का फैसला किया और कुछ ऐसा ही हुआ। अगर कुछ फिल्म एक्सपर्ट की माने तो ये एक पेड पीआर रणनीति का भाग है कि इस फिल्म को काफी अच्छी शुरुआत मिली। मगर कुछ लोगों का ऐसा भी मानना है कि शाहरुख खान जैसे बड़े सुपरस्टार का करिश्मा ही कुछ ऐसा है कि आप इस बात को झुठला नहीं सकते कि शाहरुख खान वही है जिसने एक सुपर हीरो बनकर बॉलीवुड और हिंदी सिनेमा के डूबते जहाज को बचाने का काम किया है। नंबर चार, शाहरुख खान का Global स्टारडम। फिल्म पठान के विवादों में आते ही लोगों ने शाहरुख खान के स्टारडम पर सवाल उठाने शुरू कर दिए। कुछ लोगों द्वारा ऐसी बातें हो रही थीं कि किंग खान का स्टारडम खत्म हो गया है, अब शाहरुख खान का दौर खत्म हो चुका है। लेकिन दुनिया भर में शाहरुख खान के फैंस ने इस कोशिश को नाकाम कर दिया। दुबई जैसे देशों में शाहरुख के नाम का जादू ऐसा चला कि दुबई में उनकी फिल्म का काफी जोरदार प्रमोशन हुआ। इस वजह से Pathan फिल्म बड़ी संख्या में स्क्रीन पर दिखाई दी गई और रिकॉर्ड तोड़ कमाई के साथ सुपरहिट हो गई। नंबर पाँच, शाहरुख खान और Twitter. जी हाँ, शाहरुख खान और Twitter, इन दोनों का कॉम्बिनेशन भी काफी इंपॉर्टेंट माना जा रहा है। शाहरुख खान ने किसी टीवी शो या यूट्यूब पर एक भी इंटरव्यू नहीं दिया, लेकिन वह हमेशा Twitter के माध्यम से अपने प्रशंसकों के संपर्क में बने रहे। शाहरुख ने अपने Twitter अकाउंट के जरिए आस्क एस आर के ट्रेंड को शुरू किया और फैंस के सवालों का सीधा जवाब दिया। इससे फिल्म पठान या शाहरुख को बिना किसी नुकसान के फायदा हुआ है। शाहरुख के फैंस ने इस हरकत को काफी पसंद किया और फैंस से सीधे बातचीत करके शाहरुख उनके दिलों में अपने लिए जगह बना रहे थे, जिनका उन्हें काफी फायदा हो रहा था। Pathan फिल्म के सुपरहिट होने के बावजूद आज भी शाहरुख खान अपने फैंस के सवालों का जवाब दे रहे हैं। ये सिलसिला आज भी उन्होंने जारी रखा है। सोशल मीडिया का पॉजिटिव वे से इस्तेमाल करके भी आप अपनी फिल्म का अच्छा खासा प्रमोशन कर सकते हो। ये शाहरुख खान और Pathan फिल्म की टीम ने करके दिखाया है। नंबर छह, दीपिका पादुकोण को साइड लाइन रखना। इसमें कोई शक नहीं कि शाहरुख खान ने कई सारी हीरोइंस के साथ काम किया है, मगर दीपिका और उनकी जोड़ी हमेशा स्क्रीन पर लोगों ने ज्यादा पसंद की है। अब तक इन दोनों ने साथ में चार फिल्में की है, जिसमें Om Shanti Om, Chennai Express, Happy New Year और Pathan शामिल है। इन सारी फिल्मों में ये जोड़ी काफी ज्यादा पसंद की गई है। मगर जब बेशरम रंग गाने को लेकर जो विवाद सामने आया, तब से दीपिका पादुकोण को साइड लाइन में रखा गया और फिल्म का पूरा फोकस शाहरुख खान के इर्द गिर्द ले जाने का काम किया गया, ताकि लोग उस विवाद को याद ना रखें। और ये रणनीति कारगर भी साबित हुई और फिल्म के रिलीज तक फिल्म का पूरा फोकस शाहरुख खान के आसपास ही रहा और जिसके चलते फिल्म विवादों में घिरी हुई है। ये बात लोग भूल गए, जिसका फायदा फिल्म ने पूरा उठाया।
Number सात, the Salman Khan factor. Pathaan film के हीरो बेशक शाहरुख खान होंगे, मगर इस फिल्म में सलमान खान का नाम जुड़ने से इस फिल्म को एक अलग ही हाइप मिल गई और इसका असर फिल्म पर ऐसा हुआ है कि फिल्म में शाहरुख खान के एंट्री से ज्यादा सलमान खान की एंट्री की ज्यादा चर्चा हो रही है और इसी के चलते सलमान खान के फैंस से भी इस फिल्म को उतना ही प्यार मिल रहा है। I hope आप भी इस वीडियो में बताए गए सभी सातों रीजंस से अग्री करते होंगे, मगर इन रीजंस के अलावा आपको कौन सा ऐसा रीजन लगा है कि ये भी रीजन इस वीडियो में होना चाहिए था? अगर आपको ऐसा लगता है कि इस वीडियो में बताए गए इन सातों रीजंस के अलावा कोई और भी रीजन है जो इस फिल्म को इतना सक्सेसफुल बनाने के लिए जिम्मेदार है, तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो। बाकी वीडियो में दी गई जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दिया करो। आपका एक एक लाइक मेरे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, उससे मुझे अगली वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है।